हेलो फ्रेंड्स, तो आज मैं आप सभी के लिए लेकर आई हूँ macaroni Soup Recipe, जो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है ये खाने में। अब बच्चे तो बहुत ही पसंद से खाएंगे अगर आप इस तरीके से बनाएंगे। तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैंने यहाँ गैस पे एक कढ़ाई रखा है। अब कढ़ाई में हम ऑयल डालेंगे। ऑयल जब अच्छे से हल्का गर्म हो जाए तो इसमें हम थोड़े से चॉप किए हुए लहसुन डालेंगे और इसे अच्छे से हम दो मिनट के लिए भून लेंगे ताकि इसका सारा फ्लेवर ऑयल में आ जाए। तो इसे हमें ज़्यादा नहीं भूनना है, बस हल्का सा दो मिनट के लिए भूनना है। तो ये देखिए लहसुन हल्का हल्का भून चुका है। तो अब इसमें हम चॉप की हुई प्याज डालेंगे। प्याज को भी हम तब तक भून लेंगे जब तक ये हल्का सॉफ्ट हो ना हो जाए। तो इसे भी हमें भून लेना है एक से दो मिनट के लिए चलाते हुए। ये macaroni Soup Recipe बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। इस तरीके से बना के खाइए, सभी को बहुत ही पसंद आने वाली है ये रेसिपी। ये देखिए प्याज भी हल्का हल्का भुन चुका है, सॉफ्ट भी हो चुका है। तो अब इसमें हम कुछ सब्जियां ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ थोड़े से गाजर और शिमला मिर्च को छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर रखा था, उसे डाल देंगे। और मैंने इसमें थोड़ा सा कॉर्न डाला है। तो आपके पास जो भी सब्जियां अवेलेबल हो, जो भी आपको पसंद हो, आप डाल सकते हैं। अब इसे भी हम थोड़ी देर के लिए भून लेंगे हल्का चलाते हुए। इसे बनाने के लिए हमें अलग से पास्ता को उबालना भी नहीं पड़ता है, ये फटाफट बन के रेडी हो जाता है, लेकिन टेस्ट इसका बहुत ही लाजवाब आता है। तो आप इसी तरीके से एक बार बना कर देखें और कमेंट करके बताएं आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। तो ये जब तक सॉफ्ट हो जाए, देखिए ये सब्ज़ी हल्का हल्का अब सॉफ्ट हो चुका है, हल्का हल्का भुन चुका है। इतना ही भुनना है हमें, बहुत ज़्यादा इसे कुक नहीं करना है। तो अब इसमें हम ये सब्जियां हल्का भुन चुकी है, तब इसमें हम टमाटर की प्यूरी डालेंगे। अब इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे सब्जियों के साथ। बहुत ही बढ़िया ये ग्रेवी वाली सूप के साथ, और हेल्दी भी है। इस तरीके से बनाएंगे तो हेल्दी भी है ये। अब इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डालेंगे और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ढककर हम एक मिनट के लिए पकने देंगे। एक मिनट हो चुके हैं और ये देखिए ये हल्का हल्का पक चुका है। तो अभी इसे हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है क्योंकि बाद में भी इसे हम पकाएंगे अभी। तो अब इसमें हम पानी डालेंगे। यहाँ मैंने दो कटोरी के लगभग इसमें पानी डाला है और इसे मिक्स कर लेंगे।
और इसे अब ढककर हम उबाल आने तक इसे बॉईल कर लेंगे। तो ये देखिए इसमें हल्का हल्का उबाल आने लगा है। तो अब मैंने यहाँ इस कटोरी से एक कटोरी macaroni लिया हुआ है। तब इसे हम इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स करेंगे चलाते हुए अच्छे से। और इसे ढककर हमें लो मीडियम फ्लेम पे 15 मिनट के लिए इसे कुक करना है ताकि macaroni अच्छे से पक जाए। तो ये देखिए 15 मिनट हो गए हैं और ये macaroni अच्छे से फूल चुका है, ये अपने साइज़ से बड़े हो चुका है। तो ये अब बढ़िया से फूल चुका है। तब यहाँ इसमें हम थोड़े से एक चम्मच, मैंने आधा टीस्पून कॉर्नफ्लोर को पानी में घोल कर रखा था, उसे इसके डाल देंगे। थोड़े से ऑरिगेनो डालेंगे, थोड़े से चिली फ्लेक्स डालेंगे और थोड़े से टमाटो केचप डालेंगे। कॉर्नफ्लोर डालने से इसकी थिकनेस बहुत ही बढ़िया हो जाती है और खाने में बहुत ही बढ़िया लगती है। तब इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये बहुत ही टेस्टी लगती है खाने में, स्वादिष्ट और बनाने में बहुत टाइम भी नहीं लगता। अब इसे हम मात्र एक मिनट के लिए हम इसे पका लेना है। ये देखिए देखिए एक मिनट हो चुका है और ये अब बिल्कुल बनकर तैयार है हमारी टेस्टी सी macaroni Soup Recipe. तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें और मेरे चैनल को अगर रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करके सब्सक्राइब कीजिएगा। तो ये देखिए अब ये macaroni Soup Recipe बिल्कुल तैयार है। तो इसे गर्मा गर्म सर्व करें और इन्जॉय करें, बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।